टीवी सीरियल अनुपमा की कहानी में अनुपमा यहां वहां हर जगहा आध्या को ढून रही है भई अनुपमा को पता करना है कि आखेर उसकी छोटी कहा है अपनी छोटी को अनुपमा ने बेगुना साबत तो कर ही दिया है लेकिन उसे अपनी छोटी तक सही सलामत पहुँचना है अनुच के आने से पहले अपनी छोटी को लेकर आना है अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे हाई बोल्टेज ड्रामे जहां पर परिशान अनुपमा आपको नजर आएगी तभी वहाँ पर आएगा अंश और अपनी दादी को सपोर्ट करेगा भाई अंश परी माही यही सब हैं जो अब अनुपमा का साहारा बने हुए हैं तो यहाँ पर अंश आएगा और अनुपमा को सब कुछ बताएगा अंश आकर अनुपमा को समझाने वाला है कहने वाला है कि दादी आप चिंता मत कीजिए आद्या फई को कुछ भी नहीं होगा अंश आकर अनुपमा के पास बताने वाला है कि आद्या फई बिल्कुल ठीक है और उसने आद्या फई को देखा है शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे सिर्फ और सिर्फ एक अंशी होगा जिसे पता है कि आध्या कहां गई थी क्योंकि आध्या ने किया था अंश से बात ऐसे में अब सिर्फ और सिर्फ अन्शी है जो अनुपमा को आध्या के बारे में कुछ भी बता सकता है अन्श की बात सुनकर अनुपमा उसी जगा जाएगी जहां पर आध्या है वेल वेल शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे हाई बोल्टे स्ट्रा में जहां पर आइश ये भी बताने की कोशिश करेगा अपनी दादी को कि आध्या फई ने ममी की जान नहीं ली आध्या फई तो ममी को बचाने के लिए गई थी और बाकी सब वहां पर खड़े होकर तमाशा देख रहे थे अब अनुपमा क्या करती है शो के आगे आने वाले एपिसोड में देखना होगा काफे ज्यादा इंट्रस्टिंग फिलाल सीरियल में जेनरेशन लीप भी आने वाला है जो सीरियल की कहानी को पूरी तरह से बदल देने वाला है